हरे कृष्णा, मैं मोवनी। आज हम बनाएंगे vegetable korma. ये सब्जी बनाने में तो बहुत ही आसान तो है ही, साथ में स्वादिष्ट भी है और हेल्थी भी है। तो चलिए बनाते हैं। एक चम्मच लिया है तेल, इसमें हम डालेंगे दालचीनी और फिर डाल देंगे हम चार से पाँच लौंग और डालेंगे बड़ी इलायची और छोटी इलायची। इसके बाद डालेंगे हम Javitri एक और चक्रफूल डाल देंगे एक और सभी को अच्छी तरह से भून लेंगे तेल में। इसके बाद हम डालेंगे वन फोर्थ कप काजू और डाल देंगे एक कप कटे हुए टमाटर और सभी को अच्छी तरह से एक मिनट तक भून लेंगे। काजू की जगह मूंगफली भी डाल सकते हैं। इसके बाद डालेंगे आधा चम्मच अदरक का पेस्ट और फिर डाल देंगे एक कप पानी। इसके बाद डालेंगे एक चम्मच Kasoori methi, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच और फिर डालेंगे हम वन थर्ड कप दही डाल देंगे और सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसके बाद ढककर कम से कम पाँच से सात मिनट तक इसे पकाएंगे। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, हमारा मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। देखिए टमाटर भी अच्छी तरह से गल चुके हैं। गैस बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे। मसाले हमारे ठंडे हो चुके हैं। अब मिक्सर जार में डालकर हम इसे पीस लेंगे और एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। देखिए इस तरह का मसाला होना चाहिए। ग्रेवी तैयार हो गई है। कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच तेल और फिर डाल देंगे इसमें थोड़ा सा बटर। बटर को मेल्ट होने देंगे। फिर हम डाल देंगे कटे हुए गाजर, कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। इसके बाद डालेंगे हम बैंगन डाल देंगे। फिर डालेंगे बीन्स आधा कप और फिर कटे हुए आलू डाल देंगे और सभी सब्जियों को अच्छी तरह से भून लेंगे। सब्जियां आप अपने पसंद की कोई भी ले सकते हैं। इसके बाद डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर डालेंगे वन फोर्थ चम्मच, फिर डालेंगे धनिया पाउडर आधा चम्मच, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और फिर डालेंगे जीरा पाउडर आधा चम्मच, Kasoori methi डाल देंगे एक बड़ा चम्मच और सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को मसालों के साथ में कम से कम एक मिनट तक अच्छी तरह से भून लेना है। इसके बाद डाल देंगे हम वन फोर्थ कप पानी और मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को ढककर हम कम से कम पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, सब्जी हमारी पक चुकी है। इसके बाद डाल देंगे ग्रेवी जो हमने मिक्सर में पीसी थी ना, उसे हम डाल देंगे और सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। इस ग्रेवी से आप मटर पनीर, पनीर की सब्जी, कोई भी सब्जियां बना सकते हैं।
ग्रेवी को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम वन फोर्थ कप पानी डाल देंगे। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा थिक नहीं चाहिए तो आप पानी न डालें। इसके बाद डाल देंगे हरी मटर, वन फोर्थ कप डाल देंगे और पनीर डाल देंगे और फिर सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पनीर और मटर बाद में ही डालना है। सब्जी को हमें कम से कम एक मिनट तक अच्छी तरह से बॉईल करना है। सब्जी बॉईल अच्छी तरह से हो चुकी है और थिक भी हो गई है। बस गैस बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे। वेज कोरमा बनके तैयार हो चुका है। ये सब्जी खाने में टेस्टी तो है ही, साथ में हेल्थी भी है। इसके बाद हम डाल देंगे ऊपर से क्रीम। अगर आपके पास में क्रीम नहीं है तो आप मलाई भी डाल सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके बताएं और लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।